नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मोनिका गुप्ता और स्वागत है आपका हमारी इस विशेष चर्चा में। JBT मामले में करीब दस साल की सजा काटने के बाद इंडियन नेशनल लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष Om Prakash Chautala की रिहाई से पहले कांग्रेस और इनेलो के बीच सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। कुछ दिन पहले इंडियन नेशनल लोकदल यानी कि इनेलो के प्रधान महासचिव अभय सिंह चौटाला ने पूर्व सी एम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के गढ़ रोहतक में आरोप लगाया था कि मुख्यमंत्री रहते हुए भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने इंडियन नेशनल लोकदल को कमजोर करने की साजिश रची थी। इसी के तहत सी बी आई और उस वक्त की केंद्र सरकार से मिलकर पूर्व मुख्यमंत्री Om Prakash Chautala को JBT भर्ती घोटाले में सजा करवाई गई। उन्होंने कहा कि अब वही हालात पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के रहने वाले हैं। भ्रष्टाचार एक मामले में सी बी आई ने हुड्डा के खिलाफ चार्जशीट दायर कर दी है। इनेलो महासचिव के गंभीर आरोपों के बाद कांग्रेस भी खुलकर अब विरोध में आ गई है। कांग्रेस के पांच विधायकों ने अभय सिंह चौटाला पर पलटवार करते हुए सात सवाल पूछे हैं। इन विधायकों का कहना है कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल में चौटाला परिवार पर कोई एफ I R दर्ज तक नहीं हुई है। हालांकि चौटाला सरकार के खिलाफ कई तरह के भ्रष्टाचार के आरोप थे। कांग्रेस विधायकों ने पूछा है कि JBT घोटाले का पर्दाफाश करने वाले आई ए एस अधिकारी संजीव कुमार को किसने प्राइमरी एजुकेशन विभाग का डायरेक्टर नियुक्त किया था। तो ये तमाम सवाल कांग्रेस इनेलो से पूछ रही है और ये सवाल कर रही है कि आखिर किस आधार पर Abhay Chautala उनकी पार्टी पर इतने गंभीर आरोप लगा रहे हैं। तो आज इसी मुद्दे पर हम करेंगे चर्चा।
चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक षड्यंत्र के तहत आपकी पार्टी को कमजोर करने की कोशिश करी थी। हुड्डा ने भी कोशिश करी थी, हुड्डा के बाद भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने भी आपकी पार्टी को कमजोर करने का काम किया। हुड्डा ने इसकी शुरुआत करी थी। हुड्डा ने सबसे पहले चौधरी Om Prakash Chautala के खिलाफ षड्यंत्र के तहत सी बी आई और केंद्र के सरकार के साथ मिलकर के दस साल की कैद कराई थी। चौधरी Om Prakash Chautala तो दस साल की कैद काट करके आपके बीच में आ गया। चौटाला साहब तो दस साल की काटिए। पिछले दिनों भूपेंद्र सिंह हुड्डा के खिलाफ भी एक चार्जशीट आई थी। सी बी आई ने पंचकुला के सी बी आई कोर्ट में इसके खिलाफ एक चार्जशीट दाखिल कराई। दाखिल हुई थी ना एक चार्जशीट, और वो चार्जशीट जब दाखिल हुई थी उसके अगले दिन एक खबर छपी थी अखबार में कि हुड्डा भी हुड्डा के घरवाली दोनों के दोनों कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे।
तो इसी मुद्दे पर आज हम करेंगे चर्चा। हमारे साथ कुछ मेहमान भी जुड़ चुके हैं, उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। विधु रावल हमारे साथ जुड़े हैं, प्रवक्ता हैं बीजेपी के। खालिद हुसैन जुड़े हैं, प्रवक्ता हैं कांग्रेस के। संदीप गोयत जुड़े हैं, प्रवक्ता हैं I N L D से। और आशीष अग्रवाल एडिटर पी एच एच थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे। सबसे पहले मैं संदीप गोयत आपके पास आऊंगी, सभी का स्वागत करती हूँ इस विशेष चर्चा में। संदीप गोयत जी, आपका मैं रुख करूंगी सबसे पहले, क्योंकि आरोप आपकी पार्टी की तरफ से लगाए जा रहे हैं कांग्रेस पर और खासकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर। ये गंभीर आरोप आखिर क्यों लगाए जा रहे हैं, किस आधार पर लगाए जा रहे हैं? लगातार कांग्रेस पार्टी ये सवाल कर रही है।
देखिए,
सरकार केंद्र में आई।
जी
सरकार केंद्र में आई तो उसमें यू पी ए वन में doctor Manmohan Singh prime minister बने और उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद और कांग्रेस के केंद्र में सत्ता में आने के बाद चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का इस मुकदमे में नाम शामिल किया जाता है।
हम्म हम्म
अदरवाइज उससे पहले चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का इस मुकदमे में कहीं नाम नहीं था।
हम्म
अब दूसरी बात, इनका जो सवाल था कि संजीव कुमार को डायरेक्टर किसने बनाया, किसने क्या बनाया, किसने क्या नहीं बनाया, तो कांग्रेस को शख्स को ये नहीं पता कि इसके डायरेक्टर बनने से पहले कपिल सिब्बल के परिवार की पुत्र वधू रजनी सेखरी सिब्बल, जो खुद एक आई ए एस थी, वो डायरेक्टर थी एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर, और उनकी गवाही बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि एक तो वो कांग्रेसी नेता के परिवार से जुड़े हुए, कपिल सिब्बल के बड़े घराने से जुड़े हुए, जिनके भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, रणदीप सुरजेवाला के साथ भी अच्छे ताल्लुकात भूपेंद्र हुड्डा के, करण सिंह दलाल जो उनके रिश्तेदार रहे हैं।
जी। हम्म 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 जी।
तो इस प्रकार एक कांग्रेस ने एक षड्यंत्र रचा।
हम्म
जब आप सी बी आई की कार्रवाई को देखें तो एक सौ इकसठ के बयानों में रजनी सेखरी सिब्बल ने ओम प्रकाश चौटाला और उनके परिवार के किसी भी सदस्य का नाम नहीं लिया था।
हम्म
और जब केंद्र में इनकी सरकार बनती है, जब बयान देने की बात आती है तो बयान देते समय अपने एक इंप्रूवमेंट करते हुए चौटाला साहब के परिवार में श्री अजय सिंह चौटाला जी का नाम प्रथम बार रजनी सेखरी सिब्बल लेती हैं, जो कपिल सिब्बल के परिवार की पुत्रवधु हैं और जो खुद कहती हैं कि कपिल सिब्बल से मेरे दूर की रिश्तेदारी है, जो कोर्ट में भी उन्होंने झूठ बोला, जिसके ऊपर कोर्ट ने भी संज्ञान लिया था।
जी हम्म लेकिन जी
मैं ये षड्यंत्र बता रहा हूं कि किस प्रकार से किन बयानों किसका आधार बनाया गया।
हम्म हम्म
और उस समय एक विष्णु प्रसाद आई ए एस अफसर होते थे, सी बी आई ने एक बार तो उनको गवाह बनाया, परंतु वो आई ए एस अफसर इतने ईमानदार थे कि कहीं वो स्टेटमेंट सच्चाई ना दे दें, कोर्ट के अंदर बिना लाग लपेट की बयानबाजी ना कर दे, तो इसी सी बी आई ने कांग्रेस के इशारे के ऊपर विष्णु भगवान को कोर्ट के अंदर गवाही देने से हटवा दिया।
हम्म हम्म जी। हम्म
ये गंभीर आरोप मैं कांग्रेस पार्टी के ऊपर लगा रहा हूं। यहां एक षड्यंत्र है, क्योंकि यही कांग्रेस पार्टी थी जिन्होंने जिन एक दो हज़ार चार के बाद चौधरी Om Prakash Chautala ये कहते हैं कि हमारा कोई रोल नहीं है, ये तो एक सी बी आई ने मुकदमा दर्ज किया था और सी बी आई का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन पे हुआ था।
हम्म ठीक है जी।
इनको मैं बताना, आपको माध्यम से मैं बताना चाहता हूं, दो हज़ार तेरह में डायरेक्शन सी बी आई जांच की हुई थी, ना कि चौधरी Om Prakash Chautala को मुलजिम बनाने का कोई आदेश पास हुआ था।
हम्म हम्म ठीक है संदीप जी, खालिद जी से जवाब ले लेते हैं।
अगर चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी को और उनके परिवार के सदस्य को एफ आई आर में लाए गए तो यू पी ए गवर्नमेंट बनने के बाद, हुड्डा सरकार संभालने के बाद, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मुख्यमंत्री बनने के बाद इनको ई डी के केस में, डिस्प्रो डी ए के केस में भी इन्होंने मुलजिम बनाया।
ठीक है,
और वो एक मांग पत्र किसने दिया, ये भारतीय कांग्रेस पार्टी सब खुद जानती है।
ठीक है,
कर्ण सिंह दलाल उसमें शामिल थे, रणदीप सुरजेवाला उनके अंदर शामिल थे।
ठीक है, ठीक है। खालिद जी, आपने सुना, उन्होंने आधार बताया कि किस आधार पर कांग्रेस ये, ये जो आरोप है वो लगाए जा रहे हैं। खालिद जी।
बड़ा अफसोस होता है I N L D की जो भाषा है कि हरियाणा में कहावत है कि सियानी बिल्ली कैसे कहते हैं खंबा नोच।
हम्म हम्म
एफ आई आर दर्ज एफ आई आर दर्ज होती है तो सन दो हज़ार में, जब
वो तो आप नोच रहे हैं
हम्म
प्रदेश में सरकार किसकी थी, I N L D और बी जे पी की।
हम्म
फरवरी दो हज़ार तेरह में उनको सजा होती है।
हम्म
ये सी बी आई कोर्ट उनको सजा देती है।
हम्म
और अगर सब कुछ को षड्यंत्र था और इसमें कुछ साजिश
हम्म
इतनी स्पष्ट झूठ।
थी तो उन सभी आरोपों को, उन सभी सजा को माननीय सुप्रीम कोर्ट क्यों बरकरार रखता है? क्या सुप्रीम कोर्ट भी कांग्रेस के इन्फ्लुएंस में था क्या? ये चीजें हैं कुछ इस तरह की, मतलब आप झूठ पे झूठ बोलते जाइए, प्रदेश की जनता को गुमराह करिए।
हम्म
आप प्रदेश के, आपने प्रदेश के लोगों के साथ जो अत्याचार किए, जिस तरह के आपने रवैये अपनाए, आरोप क्या था कि तीन हजार,
हम्म नहीं तो कांग्रेस इस बीच क्या चाहती है खालिद जी?
हम तो कांग्रेस कुछ नहीं चाहती, आरोप उनके I N L D के विधायक ने लगाए थे, उनका जवाब तो देना पड़ेगा ना, क्योंकि प्रदेश की जनता को गुमराह करना I N L D का और उनके नेताओं का पुराना काम है।
हम्म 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 हम्म
और दो पार्टियां इस समय बनी बैठी है जो पूरे प्रदेश को गुमराह कर रही है।
हम्म
एक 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 घर में बैठ के उनको उनको उनके खिलाफ बयानबाजी करता है, तो दूसरा सरकार की गोद में बैठ के सरकार से अपने सारे जो है पुराने दस साल के जो उनके जो जो एक तरह से नफे नुकसान है उनको सब पूरा कर रहा है, हरियाणा के युद्धों को सौदा कर रहा है।
हम्म
एक ही परिवार के लोग हैं और एक परिवार के एक परिवार का सदस्य बैठा है मुख्यमंत्री की गोद में और एक परिवार घर में बैठ के लोगों को बयानबाजी कर रहा है लोगों के खिलाफ।
हम्म नहीं, आप कह रहे हैं कि पार्टी झूठ बोल रही है, क्या आप ये कह रहे हैं कि सिद्ध करे पार्टी?
तो ये सब नहीं, ये तो अगर इससे अगर इससे उनको लगता है, इससे
आप तथ्यों के ऊपर तथ्यों के ऊपर बोलिए ना, आप इस पॉइंट के ऊपर कुछ बोलिए, आपके पास क्या लॉजिक है?
ठीक है।
इससे अगर आपको लगता है, एन एल डी को ये लगता है कि वो उससे बेगुनाह साबित हो जाएंगे, तो उनको ये चीज आरोप सिद्ध करने चाहिए।
हम्म हम्म
जिस तरह की वो बयानबाजी करने से कुछ नहीं होगा, लोगों के साथ झूठ बोलने से कुछ नहीं होगा। मैंने एक बहुत क्लियर सी बात कही, अगर ये सी बी आई कोर्ट किसी सरकार के या किसी मुख्यमंत्री के दबाव प्रेशर में थी तो क्या माननीय सुप्रीम कोर्ट, क्या माननीय सुप्रीम कोर्ट भी किसी सरकार और उसके इन्फ्लुएंस में था क्या?
ठीक है। हम्म
ये जवाब है मेरा एन एल डी से।
हम्म हम्म
वो बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट में फैसला उसी आधार पर हुआ कि किसी नेता ने या किसी मुख्यमंत्री ने या किसी प्रधानमंत्री के खिलाफ साजिश किया हो।
मोनिका जी, मोनिका जी मैं उनको उत्तर दूंगा।
ठीक है, यहाँ पर मैं जवाब लूंगी संदीप जी से, लेकिन संदीप जी उससे पहले आशीष जी भी हमारे साथ लगातार जुड़े हैं, पेज एडिटर है हमारे साथ।
मोनिका जी, मैं इनका उत्तर दूंगा खालिद हुसैन जी का।
आशीष जी, आप लगातार हरियाणा की जो सियासत है उस पर नजरें रखते हैं, आप लगातार देखते हैं क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ नहीं हो रहा है, सियासी हलचल के बारे में आप सभी सब कुछ जानते हैं। तो ऐसे में ये जो तमाम चीजें हो रही है, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं एक दूसरे पर, इसको किस तरीके से आप देखते हैं आशीष?
बिल्कुल मोनिका, देखिए इनेलो के प्रधान महासचिव अभय सिंह चौटाला ने ये जो आरोप लगाए हैं कि सी बी आई और केंद्र सरकार, उस वक्त की केंद्र सरकार के साथ साजिश के तहत पूर्व सी एम हुड्डा ने om prakash chautala को जेल भिजवाने का काम किया, ये अपने आप में आरोप बेहद गंभीर है।
हम्म हम्म जी।
लेकिन जिस तरह से कांग्रेस के चाहे प्रवक्ता की बात करें, चाहे हम कांग्रेस के तमाम नेताओं की बात करें, वो लगातार इन आरोपों के ऊपर एक ही सवाल उठा रहे हैं कि आप आरोप जो लगा रहे हैं, क्या उसका कोई आपके पास आधार है?
हम्म जी।
क्या आप उस आरोप को सिद्ध कर सकते हैं कि वाकई में पूर्व सी एम हुड्डा का इसमें हाथ है?
हम्म हम्म
ये अब जो दोनों के बीच, चाहे हम इनेलो की बात करें, चाहे हम कांग्रेस की बात करें, या हम सीधे तौर पर चौटाला और हुड्डा परिवार की बात करें, इन दोनों के बीच सीधे तौर पर जो सियासी वार पलटवार है वो शुरू हो गया है।
हम्म जी।
और अभी पूर्व सी एम जो om prakash chautala हैं, चार बार के मुख्यमंत्री रहे हैं, हरियाणा में बड़ा कद रखते हैं, इसमें कहीं पर भी कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म
उनके अभी रिहाई से पहले, हालांकि सजा उनकी पूरी हो चुकी है लेकिन औपचारिक रिहाई होनी बाकी है, उनकी रिहाई से पहले ही जो हरियाणा की सियासत है वो ऐसे बयानों से पूरी तरह गरमाती हुई नजर आ रही है।
हम्म हम्म
लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि ये जो बयानबाजी शुरू हुई है, इसका क्या असर जो है वो हरियाणा की जनता पर पड़ता है, क्योंकि पिछली बार भी जब हमने देखा था कि जेजेपी, जी
हम्म बिल्कुल, क्या इससे नए समीकरण बनते हुए नजर आएंगे प्रदेश में आशीष जी?
देखिए, अभी ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी, क्योंकि जिस तरह से मैं अभी आपको बता रहा था कि पिछली बार भी जेजेपी जब बनकर उभरी नई पार्टी के रूप में, तो एक इमोशनल अटैचमेंट लोगों का हो गया था।
हम्म हम्म
तो यहाँ पर पूर्व सी एम चौटाला के साथ दस साल की लगभग वो सजा काटकर वापस आ रही हैं जेबीटी मामले के अंदर, तो कितना लोगों का जुड़ाव जो है वो यहाँ पर उनको यहाँ पर उनके साथ हो पाता है, ये अपने आप में एक बड़ी देखने वाली बात होगी।
जी। हम्म
हालांकि उनका जो मास लीडर वो है हरियाणा की राजनीति में, लेकिन एक इमोशनल रूप से किस तरह से लोग अब उनको अपने साथ जोड़कर देखते हैं या कितना उनके साथ जुड़ते हैं, ये यहाँ पर बड़ा सवाल है।
हम्म हम्म
और कांग्रेस किस तरह से जो आरोप लग रहे हैं उनके ऊपर लगातार वो अपने इन आरोपों का खंडन कर रहे हैं, जवाब भी दे रहे हैं, लेकिन लोगों के बीच में जाकर कैसे बात रखते हैं, ये तमाम जो राजनीतिक विषय हैं ये इस वक्त यहाँ पर बड़े बने हुए हैं।
हम्म हम्म
मोनिका।
बिल्कुल। संदीप जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे इस बीच, लगातार आप हाथ उठा रहे थे कुछ कहने के लिए, बताइए।
जी मोनि
यहाँ से पकड़ना।
जी।
मोनिका जी, सबसे पहले तो मैं अग्रवाल जी ने बड़ा अच्छा मुद्दा उठाया, अच्छी बात रखी कि अग्रवाल जी ने कहा कि चौधरी अभय सिंह जी चौटाला ने जो आरोप लगाए उनके क्या आधार हैं।
हम्म हम्म
इन्होंने बड़ा अच्छा एक लॉजिकल एंड तक ले जाने की कोशिश की है, क्योंकि कांग्रेस के प्रवक्ता में वो दम नहीं कि इस बात को वहां तक ले जाएं। अब आधार की बात मैं करना चाहूंगा, कांग्रेस के साथी से पूछना चाहूंगा कि वो मुलाकातों का दौर क्या था जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी के खिलाफ जब एफ I R दर्ज हो रही थी तो दो बार, एक बार नहीं दो बार सी बी आई के डायरेक्टर पर उसके घर पर मिलने गए और इस चीज का खुलासा जब उस समय के सी बी आई के डायरेक्टर के खिलाफ कार्रवाई हुई तो उनके अटेंडेंस रजिस्टर में भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नाम मिला।
हम्म हम्म हम्म
क्या उस उस समय भूपेंद्र सिंह हुड्डा का सी बी आई डायरेक्टर के घर जाना उस टाइमिंग दर्शाता है कि क्या आधार सही है आरोप लगाने का? नंबर टू, मैं एक जो मीटिंग जो टाइमिंग है एफ I R दर्ज होने की, इन्होंने कहा दो हज़ार दो, मैं इनसे पूछना चाहूंगा पर ये पता अपने कम से कम कम से कम अपना एक हिस्ट्री तो ले ले, केस के बारे में पढ़ तो ले कि कब चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी को बाई नेम इस मुकदमे में शामिल किया गया।
हम्म ठीक है खालिद जी, आ रही हूँ आपके पास। जी। हम्म
जब केंद्र कांग्रेस की सरकार सत्ता में थी उस समय चौधरी ओम प्रकाश चौटाला उनके परिवार के सदस्य को शामिल किया।
जी विदु रावल जी, आ रही हूँ आपके पास भी। हम्म
तीसरी चीज मैं मोनिका जी एक चीज कहता हूं कि ये कहते हैं संजीव कुमार, संजीव हम, हमारा क्या रोल है?
हम्म हम्म
संजीव कुमार को पद का दुरुपयोग और अनेक अनियमितताओं में दोषी पाते हुए हरियाणा की सरकार ने वर्ष दो हज़ार तीन में निलंबित कर दिया गया था। उनके निलंबन के बाद कांग्रेस के तीन बड़े नेता जिनकी मदद सपोर्ट और जिनको डिफेंड करने के लिए आज कांग्रेस ने अपने पांच विधायकों को उतारा है, उन तीन बड़े नेताओं के दबाव में आकर संजीव कुमार ने सुप्रीम कोर्ट में दो हज़ार तीन में याचिका दायर की कि सी बी आई के डायरेक्शन दी जाए, एफ I R दर्ज की जाए।
ठीक है, ठीक है।
और वजह की बात यह है, डायरेक्शन जांच करने के लिए थी।
हम्म
और एक और गलती इन्होंने आरोप लगाया कि मॉनिटरिंग सुप्रीम कोर्ट ने की। मैं इनसे पूछना चाहूंगा एक बार कम से कम फैक्ट्स के अंदर गो थ्रू हो जाइए।
ठीक है संदीप जी, आपके तमाम सवालों के जवाब मैं लूंगी खालिद जी से, लेकिन उससे पहले विदु रावल जी।
सुप्रीम कोर्ट अगर इस सी बी आई जांच को, मोनिका जी एक मोनिका जी एक लाइन एक लाइन में मोनिका जी लास्ट लाइन में कहना चाहूंगा, सुप्रीम कोर्ट ने सी बी आई जांच की कोई मॉनिटरिंग नहीं की थी ये।
जी ठीक है, ठीक है, बोलिए। हम्म
और ये आरोप कौन लगा रहे हैं मोनिका जी?
हम्म
रघुवीर काद्यान, जिनकी सरकार में हरियाणा विधानसभा में तेरह कलरों को भर्ती को हाईकोर्ट ने निरस्त किया और उसमें अनियमितताएं पाई गई, उनकी चैलेंज कौन कर रहा है?
हम्म हम्म ठीक है।
गीता भूकल, जो शिक्षा मंत्री थे और उनके समय में लगाए हुए पी टी आई ड्राइंग teacher सब हाईकोर्ट ने हटा दिए।
हम्म ठीक है, हाँ संदीप जी यहीं बैठे हैं आपके तमाम सवालों के जवाब देने के लिए, उनसे पूछूंगी मैं।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जो इन्होंने औद्योगिक सुरक्षा बल के सिपाहियों को हटाया, एस आई ओ को हटाया, सुप्रीम कोर्ट हाईकोर्ट से वो वापिस आए।
ठीक है, ठीक है, वो जवाब भी देंगे। ठीक है, ठीक है खालिद जी, आप आपके पास मैं आऊंगी, लेकिन उससे पहले विदु रावल जी मैं आपका रुख करूंगी। आप लगातार हाथ उठा रहे हैं कुछ कहने के लिए। इससे पहले मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगी कि Abhay Chautala ने ये भी कहा था कि ओम प्रकाश चौटाला की जेल से बाहर आने के बाद तमाम जो पार्टियां हैं, राजनीतिक पार्टियां, उनमें खलबली मची हुई है। क्या इसका असर बी जे पी और जे जे पी पर भी पड़ेगा? क्या खलबली आपके पार्टी में भी है?
मजाक करते हैं, वो मजाक करने की आदत रखते हैं।
जी, हम्म
पिछले बीस मिनट से देख रहा हूँ, पंद्रह मिनट से देख रहा हूँ, ये लोग खामखा ही लठम लठ हो रहे हैं।
हम्म
प्रदेश की जनता कांग्रेस और इनेलो का लोग जो वजूद है उसको नकार चुकी है।
हम्म हम्म
प्रदेश की जनता ये जान दोनों दोनों पार्टियों को बारंबार चुनावों में हरा रही है।
हम्म
इन लोगों ने प्रदेश की पात्रता पर प्रदेश के संसाधनों का दोहन किया है।
हम्म
प्रदेश की जनता पिछले छः सात सालों में सुराज को देख चुकी है, जिसमें हरियाणा ने एक नए प्रकार की राजनीति देखी है।
हम्म हम्म
इनेलो की गुंडागर्दी और कांग्रेस का जो भ्रष्टाचार है उससे प्रदेश की जनता का कोई सरोकार नहीं है।
हम्म
ये खामखा में प्रदेश का समय खराब कर रहे हैं।
हम्म नहीं, थोड़ा जल्दी से क्योंकि समय का अभाव है।
इस इस प्रकार के किसी विवाद की कोई आवश्यकता नहीं है।
इस पूरे प्रकरण को विदु रावल जी कैसे देखते हैं आप?
दोनों दोनों पार्टियां समय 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 आप गलत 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 स्थान पर समय लगा रही हैं।
दंगा फैलाने वाले लोग इस प्रकार की भाषा बोलते हैं, बड़ा अचंभा होता है।
इनकी आपस की जो नूरा कुश्ती है, इससे प्रदेश की कोई प्रदेश प्रदेश की जनता की कोई रुचि नहीं है।
जी हम्म हम्म बोलिए विदु जी।
ये बीच में बोल रहे हैं, मैं अब तक बड़ी शांति से इनको सुन रहा था।
हाँ।
प्रदेश की जनता की इनकी झूठी नूरा कुश्ती से कोई सरोकार नहीं है।
हम्म
प्रदेश की जनता हुड्डा हुड्डा ने किस प्रकार कांग्रेस के जो इनकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्षा के दामाद हैं रॉबर्ट वाड्रा, उनको किस प्रकार जमीनें हरियाणा के किसानों से जमीनें खोस कर उनको औने पौने दामों में दी, एक के बाद एक घोटाले सब ने देखे।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है, आज वो मुद्दा नहीं है।
लेकिन अब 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 शिक्षा, अब एक एक
हम्म
तो करो
एक सजा याफ्ता
नहीं,
कार्रवाई वाड्रा के खिलाफ, क्यों
व्यक्ति, ठीक है,
आज जो मुद्दा है उसी पर बात कर
हाथ मिला रखा आपने
वायुवृद्ध नेता हैं,
लेते हैं विदु रावल जी।
कांग्रेस के साथ?
आयुवृद्ध नेता हैं, लेकिन लेकिन उसी पर बात।
ठीक है, एक छोटा सा ब्रेक लेना पड़ रहा है। खालिद हुसैन, लगातार आप इस पर जवाब दे रहे हैं, आपने सुना किस तरीके से विदु रावल का क्या कुछ कहना है, संदीप जी का क्या कुछ कहना है, लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे इस पर? आपने सुना अभी तक जो भी बातें हुई।
के प्रवक्ताओं को सुन रहा था। सबसे पहले तो मैं जेजेपी के प्रवक्ता को कहना चाहता हूं कि आप एक ही परिवार के लोग होकर और आप ये कह रहे हैं कि I N L D से और कांग्रेस से प्रदेश की जनता का मोह भंग हो चुका है, जबकि आपको पता है कि आपकी कितनी सीटें प्रदेश में हैं, कितनी सीटों का सौदा करके आप हरियाणा के उसमें सत्ता में बैठे हैं और कांग्रेस की कितनी सीटें आई थी हरियाणा में, ये उनको अच्छी तरह से पता है।
हम्म हम्म
मतलब उनको अपना वजूद इससे आंक लेना चाहिए कि उनकी सीटें कितनी है, कांग्रेस की सीटें कितनी है प्रदेश में, ये कितना मोहभंग प्रदेश का उनका है। अब उनकी क्या दुर्दशा होगी वो उनके आगे है, बहुत जल्दी उनके सामने आएगा, बहुत जल्दी उनके सामने आएगा।
कितनी सीटें आई थी कांग्रेस की?
दूसरा जो छोटा I N L D के वो कह रहे हैं प्रवक्ता, वो बहुत अजीब किस्म के आरोप है उनके।
ठीक है,
जब वो ये बताएं कि पच्चीस नवंबर दो हज़ार पच्चीस नवंबर दो हज़ार तीन को सुप्रीम कोर्ट की खंडपीठ में चीफ जस्टिस श्री संजीव कुमार की अर्जी पर सी बी आई को जांच सौंपी और जिस हाँ हाँ जिसको जिसके बाद Om Prakash Chautala पर वो अन्य पे मुकदमा चला।
हम्म शॉर्ट में खालिद जी, शॉर्ट में क्योंकि समय का अभाव है। हम्म
ये ये और जब अगर सारी कार्रवाई, अगर सारी की सारी कार्रवाई सी बी आई की, मैंने पहले भी कहा, अगर किसी के दबाव में कर रही थी तो माननीय उच्च माननीय सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट किसके दबाव में काम कर रहा था?
एफ I R कब दर्ज हुई?
ये बड़े अफसोस की बात है। और जिस समय क्या जिस समय का ये वाकया है उस समय सी बी आई माननीय सुप्रीम कोर्ट के तहत काम करती थी, ना कि किसी सरकार के तहत काम करती थी।
ठीक है, ठीक है, हम्म, ठीक है, इसका जवाब मैं लूंगी।
मोनिका मोनिका जी
इनको समझना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है खालिद
बिल्कुल नहीं, गलत
मोनिका जी क्या
जी, लेकिन इससे पहले आशीष जी मैं आपका रुख करूंगी।
गलत बयान, गलत बयान आपका है, गलत बयान है, टोटली गलत बयान है।
आशीष जी, आखिर Om Prakash Chautala की रिहाई के साथ प्रदेश की जो सियासत है उसमें इतनी तपिश क्यों देखी जा रही है? आपने तमाम नेताओं की बातें सुनी, तमाम लोगों की आपने बातें सुनी, क्या आपको समझ में आ रहा है इस वक्त प्रदेश में क्या चल रहा है और आने वाले समय में क्या होने वाला है?
मोनिका, बड़ा गंभीर सवाल है हरियाणा की राजनीति के लिहाज से ये, क्योंकि जो अभी से Om Prakash Chautala की रिहाई से पहले ही हरियाणा की राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो रही हैं, ये संकेत है।
हम्म, अभी तो मैदान में वो उतरे भी नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही आपको बता रहा हूँ, ये संकेत है कि हरियाणा की राजनीति में आने वाले समय में क्या कुछ देखने को मिल सकता है।
हम्म
क्योंकि जैसा मैं आपको ब्रेक से पहले भी बता रहा था कि Om Prakash Chautala हरियाणा की राजनीति में एक बड़ा नाम है और उनका लोगों के साथ जुड़ाव है, उनके नाम को, उनके कद को, और उन्होंने अपने पूरे जीवन में जितना भी हरियाणा की राजनीति में योगदान दिया उसको बिल्कुल भी अनदेखा नहीं किया जा सकता।
हम्म हम्म हम्म
करीबन दस साल के बाद Om Prakash Chautala हरियाणा की सक्रिय राजनीति में एक बार फिर नजर आएंगे और ऐसे में अनुमान यही लगाना सभी पार्टियों के लिए एक बड़ा चुनौतीपूर्वक हुआ हुआ है कि इसका जो परिणाम है वो क्या होगा।
हम्म
क्या इमोशनली लोग Om Prakash Chautala के साथ उन जो दस साल की उन्होंने सजा काटी है जुड़ेंगे, या फिर वाकई में जे बी टी मामले के अंदर लोग उनसे खफा हैं?
हम्म
क्योंकि जो विपक्षी दल हैं या विरोधी दल हैं वो साफ तौर पर ये भी आरोप लगाते हैं कि चौटाला ने सत्ता में रहते हुए जो एलिजिबल कैंडिडेट थे उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का काम किया। तो ये सब प्रमुख बिंदु हैं।
हम्म
लेकिन जिस तरह से आप बड़ा अहम सवाल किया और मैं आपको ब्रेक से पहले यही चर्चा कर रहा था कि ये ये जो तमाम सियासी हलचलें हो रही हैं ये कहीं ना कहीं चाहे अप्रत्यक्ष रूप से हम मानकर चलें, ये उसी का परिणाम अभी से दिखने लगा है।
हम्म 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 हम्म
और तब आने वाले समय में Om Prakash Chautala मैं समझता हूं कि निश्चित रूप से सक्रिय राजनीति में होंगे तो और ज्यादा हरियाणा की सियासत शायद
हम्म
मोनिका जी
गर्माती हुई भी नजर आएगी।
बिल्कुल। तो अब अब क्योंकि समय का अभाव है, एक एक कमेंट में सभी से लेना चाहूंगी। विदुर रावल जी, जल्दी से एक शॉर्ट कमेंट आपसे।
शॉर्ट कमेंट इतना ही है कि नंबर एक तो कि चौधरी Om Prakash Chautala जी हरियाणा के पुराने नेता हैं, बड़े नेता हैं, बुजुर्ग नेता हैं, अपना समय बीत चुका है उनका।
हम्म हम्म हम्म
तीन तीन चुनावों में उनकी पार्टी हार चुकी है।
हम्म
जब वो जेल में नहीं गए थे उससे पहले भी दो चुनावों में हार चुकी थी।
हम्म
दूसरी बात कि वो कोई स्वतंत्रता संग्राम में जेल में नहीं गए थे, वो किन कारणों से जेल में गए थे इसका प्रदेश की जनता को पता है।
ठीक है, ठीक है,
महंगे महंगे नहीं, अभी ठीक नहीं है, महंगे महंगे वकीलों को खड़ा करने के बावजूद भी और बहुत सारे जजों के तबादले के बावजूद भी उनको उन वो सजा से नहीं बच पाए।
हाँ, समय का अभाव है इसलिए जल्दी मैं आपसे बोल रही हूँ। हम्म ठीक है, हम्म हम्म हम्म
अभी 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 जो अभी जो यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं लोग, वो ये कह रहे हैं कि ओम प्रकाश जी को प्रक्रियाओं में छूट क्यों नहीं मिली?
हम्म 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 ठीक है,
क्यों मिलनी चाहिए छूट? पूरी प्रक्रियाएं पूरी हुई हैं, न्याय न्याय न्यायालय पर भरोसा रखना चाहिए।
ठीक है विदु जी, ठीक है, हाँ संदीप जी, ठीक है संदीप जी जल्दी से फाइनल कमेंट आपसे भी।
एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन न्यायालयों ने उनको सजा दी है। ये किस प्रकार का महिमा मंडन कर रहे हैं? Om Prakash Chautala जी बुजुर्ग नेता हैं, उनका सम्मान है, अब उन्हें
हम्म ठीक है विदु जी,
देखिए
संन्यास ले लेना चाहिए।
ठीक है विदु जी,
मोनिका जी, देखिए देखिए मोनिका जी, बड़ी विचित्र बात है।
जी संदीप जी, हम्म
वाड्रा के खिलाफ, रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ जब चौटाला साहब ने जमीन के घोटालों के आरोप लगाए, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ आरोप पर लगाए, उसके बाद चौधरी Om Prakash Chautala जी के खिलाफ एफ I R दर्ज होती है।
हम्म हम्म
बेचैनी राहुल गांधी को भी बहुत ज्यादा थी और तेईस जनवरी दो हज़ार तेरह का अखबार में राहुल गांधी जब उपाध्यक्ष बने थे पूछते हैं कि अब चौटाला का क्या हुआ, उनको भय था कहीं चौटाला साहब बरी ना हो जाए, तुम्हारे रॉबर्ट वाड्रा जमाई राजा को जेल में
हम्म ठीक है,
ये खामखा की बातें
ना डाल दे। और
हम्म
कर रहे हैं, ये खामखा की बातें करके महिमा मंडन कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
जमीनों के, सुनो मोनिका जी प्लीज एक सेकंड, मैं भारतीय जनता पार्टी को बताना चाहता हूं, टी सी गुप्ता टी सी गुप्ता की टी सी गुप्ता की अपॉइंटमेंट करवाई, टी सी गुप्ता की अपॉइंटमेंट जमीन घोटाले में जो शामिल है उसको अपॉइंट करवाया,
ठीक है, ठीक है, हम्म
टी सी
हम्म ठीक है खालिद जी, खालिद जी जल्दी से,
राज्यसभा में सांसद सुभाष चंद्रा को बनवाया भूपेंद्र हुड्डा की मदद से।
टी सी टी सी
ठीक है खालिद जी,
चोर चोर
Gupta T C Gupta ji
ठीक है संदीप जी,
मौसेरे भाई हैं, अपने आप को सगा साबित
टी सी गुप्ता जी पुराने अधिकारी हैं,
खालिद जी जल्दी से,
करने की कोशिश कर रहे
चौटाला
समय का अभाव है,
हैं।
सरकार के समय भी अधिकारी
सारी सारी
ठीक है,
थे।
सारी सारी चीज का एक छोटा सा लाइन आपको दो लाइन में बता देता हूं कि ओपी चौटाला साहब तीन सौ पांच लोगों की
इन्होंने ये ये कैसे कैसे नाम ले रहे हैं। Om Prakash Chautala जी अभी जेल से छूटे हैं,
हम्म
तीन सौ पांच लोगों की रोजी रोटी छीन ली।
घोटाले के आरोप से घोटाले के आरोप सिद्ध हुए हैं उन पर, और ये ये आकर नए नए लोगों के नाम ले रहे हैं।
जुर्म में फर्जी दस्तावेज बनाने के जुर्म में जेल में गए थे, कोई आंदोलन या स्वतंत्रता लड़ाई लड़ने नहीं गए थे। उन्होंने जो उनकी सरकार के और सरकार के अधिकारियों ने मिलकर जो
हम्म हम्म
थोड़ी जानकारी दुरुस्त
गैर कानूनी काम किया उसकी सजा काट के
ठीक है,
कीजिए, जानकारी दुरुस्त करके आइए आप, आपको पता ही नहीं,
आए हैं। और इनसे पहले भी सरकार में और सारे चुनावों में सक्रिय रहे, ऐसी कोई ऐसे
इंडियन
फैक्ट का ही नहीं
प्रदेश में
नेशनल लोकदल की सरकार ने
पता आपको,
बेचैनियां नहीं है।
पात्रता का कत्ल किया था,
ये मामले को खामखा हाइप देने की
आपको फैक्ट का ही नहीं पता,
कांग्रेस की सरकार ने
कोशिश रहे।
जानकारी लेकर आना
भ्रष्टाचार के नए
ठीक है, क्योंकि समय का अभाव है, आप सभी
चाहिए थोड़ी सी
आयाम स्थापित किए।
को यहीं पर रोकना
ये
दूसरी दूसरी
चाहूंगी।
दोनों
विदु रावल
बात ये
पार्टियों को प्रदेश की
जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, खालिद हुसैन
आरोप बहुत।
जनता नकार चुकी है।
जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, संदीप गोयल जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और आशीष अग्रवाल आपका भी, आप जुड़े हो इस चर्चा में और आपने समय दिया। तो लगातार हमने सवाल पूछे और जवाब भी मिले और ऐसे में बताया गया कि किस तरीके से कांग्रेस की तरफ से क्या कुछ सफाई दी गई और इनेलो की तरफ से बताया गया कि कांग्रेस की के जो आरोप कांग्रेस पर लगाए गए हैं उनका आधार क्या है। ऐसे में देखना होगा कि जब इनेलो सुप्रीमो और पूर्व सी एम Om Prakash Chautala जेल से बाहर आएंगे, जब उनकी रिहाई होगी तो वाकई क्या कुछ देखने को मिलता है, क्योंकि उनके रिहाई से पहले ही प्रदेश की सियासत यहां पर गर्माती हुई नजर आ रही है। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए Jantantra tv. नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.